दोस्तों, Yadnya Investment Academy में आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जो ज़रूर हर घर खरीदने वाले के मन की दुविधा होगी। यानी अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा इनकम है तो क्या आपको अपने घर के लोन का पूर्व भुगतान करना चाहिए या उसे इन्वेस्ट करना चाहिए? घर आपके जीवन की सबसे बड़ी लायबिलिटी होता है, यानी कमाने वाले दौर में सबसे बड़ा खर्च। और यदि आप लकी हैं और आपने उन दिनों में घर खरीदा है जिससे आप छः से सात सालों में कर्ज मुक्त हो पाए हों, तो ज़रूर ही आपने दूसरा घर खरीदा होगा। क्या करें, हम भारतीय ऐसी सोच रखते हैं जिसमें कर्ज बुरी बात होती है, अपना घर सबसे ज़रूरी बात होती है और दूसरा घर जिसके पास हो उसे धनवान कहते हैं। तो फिर जब ऐसे में आपकी आमदनी बढ़ती है या फिर आपको कहीं से एक बड़ी रकम मिल जाती है या फिर आपके घर का और एक व्यक्ति कमाने लगता है, तो पहला ख्याल आपको आता है क्यों ना मैं अपना लोन चुका दूं। मगर सारे लोन बुरे नहीं होते और ख़ासकर घर का, क्योंकि ये सबसे सस्ता लोन होता है जिस पर आपको टैक्स बेनिफिट्स भी मिलते हैं। तो क्या कोई एक ऐसा रास्ता हो सकता है जो अपने होम लोन का पूर्व भुगतान करने से बेहतर साबित हो? आइए एक उदाहरण देखते हैं इसे समझने के लिए। अमित नामक एक व्यक्ति हैं जिन्होंने 50 लाख रुपए का होम लोन लिया है 20 सालों के लिए, जिस पर ब्याज दर है साढ़े आठ परसेंट। उनका EMI है तैंतालीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये बीस सालों के लिए। एक साल EMI भरने के बाद अमित की शादी हो जाती है। अमित की बीवी भी कमाती है, तो अब अमित के पास बीस हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा इनकम है हर महीने, जिसकी वजह से अमित को लगता है अब उसे होम लोन का पूर्व भुगतान कर देना चाहिए। तो दूसरे साल से अपने EMI के साथ एडिशनली बीस हज़ार रुपये भरने की वजह से अमित 10 साल 5 महीनों में ही अपना पूरा होम लोन चुका पाते हैं। तो अब इसके बाद होम लोन EMI का अमाउंट प्लस एडिशनली बीस हज़ार रुपये, इस तरीके से तिरसठ हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये अब एडिशनली अमित के पास अवेलेबल हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। तो यदि अमित ये अमाउंट 9 साल 7 महीनों के लिए, 9 साल 7 महीने इसलिए क्योंकि 20 सालों में से 10 साल 5 महीनों के अंदर अंदर अमित ने होम लोन चुका दिया है, तो अब उनके पास तिरसठ हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये अवेलेबल हैं 9 साल 7 महीनों के लिए। तो अगर 9 साल 7 महीनों के लिए ये अमाउंट अमित ऐसे ऑप्शन में इन्वेस्ट करते हैं जो उन्हें 10% के रिटर्न्स देते हैं हर साल, तो 20 साल के आखिर में अमित के पास एक घर भी होगा और एक दशमलव बाईस करोड़ रुपए भी होंगे। और यदि अमित इस अमाउंट को ऐसे ऑप्शन में इन्वेस्ट करते हैं जो उन्हें 12% के रिटर्न्स देते हैं, तो 20 साल के आखिर में अमित के पास एक घर भी होगा और एक दशमलव छत्तीस करोड़ रुपए भी होंगे।
और यदि अमित अपने पैसे ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में डालते हैं जो उन्हें 15 परसेंट के रिटर्न्स दे पाते हैं हर साल, तो 20 साल के आखिर में अमित के पास एक घर भी होगा और एक दशमलव बासठ करोड़ रुपए भी होंगे। और इसी जगह अगर अमित बीस हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करते अपने होम लोन की तरफ और इन्हीं इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में इन्वेस्ट करते, तो 19 सालों की बीस हज़ार रुपये की SIP के बाद, 19 साल इसलिए क्योंकि EMI एक साल भरने के बाद अमित की शादी हुई है, तो 19 साल बीस हज़ार रुपये की अगर ये SIP लगाते ऐसे ऑप्शन में जो उन्हें 10 परसेंट के रिटर्न्स देते हर साल, तो अमित के पास 20 सालों के आखिर में अपना घर भी होता और एक दशमलव छत्तीस करोड़ रुपए भी होते। और यदि अमित बीस हज़ार रुपये उन्नीस सालों के लिए ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में डालते जो उन्हें बारह परसेंट के रिटर्न्स दे पाते हर साल, तो बीस साल के आखिर में अमित के पास एक घर भी होता और एक दशमलव पिचहत्तर करोड़ रुपए भी होते। और यदि वो अपने बीस हज़ार रुपये ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में डालते जो उन्हें पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स दे पाते हर साल, तो बीस साल के आखिर में अमित के पास एक घर और दो दशमलव अट्ठावन करोड़ रुपए भी होते। तो आपने देखा 20 सालों के लिए आपके जेब से उतनी ही रकम जाने वाली है, मगर यदि आप अपने होम लोन का पूर्व भुगतान नहीं करते और कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में अपने पैसे डालते हैं, तो अगर आपके इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस आपको 10 परसेंट के रिटर्न्स देते हैं तो आप 13 से 14 लाख रुपए एक्स्ट्रा कमा पाएंगे। यदि ये इन्वेस्टमेंट ऑप्शन और भी अच्छा हुआ और 12 परसेंट के रिटर्न्स दे पाया तो ये डिफरेंस 38 लाख रुपए हो सकता है। और यदि आपका इन्वेस्टमेंट ऑप्शन 15 परसेंट के रिटर्न्स कमा पाया तो ये डिफरेंस छियानवे लाख तक जा सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम ये कहना चाहते हैं कि जब भी आपके पास कोई एक्स्ट्रा इनकम हो तो होम लोन का पूर्व भुगतान करने से बेहतर ये होगा कि आप उसे इन्वेस्ट करें। इन्वेस्ट ऐसी जगह करें जहाँ पर आपको अच्छे रिटर्न्स मिल पाएँ और जब भी आप कोई इन्वेस्टमेंट्स करें तो उसे किसी वित्तीय लक्ष्य से जोड़ दें। होम लोन एक सबसे सस्ता प्रकार का लोन होता है जो टैक्स बेनिफिट्स के साथ भी आता है। आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो। इसे देखने का शुक्रिया। ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स के बारे में जानने के लिए हमारा चैनल देखते रहें। यदि आपके कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं। यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, आप में से कई सारे लोग कमेंट सेक्शन द्वारा हमें नए टॉपिक्स के बारे में सजेशंस देते रहते हैं। इनमें से कई टॉपिक्स हमने ऑलरेडी कवर किए हुए हैं। इन टॉपिक्स के बारे में जानने के लिए यूट्यूब पर हमारे होम पेज पर जाएं और चैनल के अंदर वाला सर्च यूज़ करें, ना कि यूट्यूब वाला सर्च। तो आपके कीवर्ड से रिलेटेड जो सारे वीडियोस हमारे चैनल पर हैं उनकी लिस्ट आपको मिल जाएगी। आशा करते हैं इस ऑप्शन के माध्यम से आप हमारा चैनल एक्सप्लोर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग, हैप्पी इन्वेस्टिंग।